नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट, मैं हूं वंदना। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हम पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष रंजीत कुमार जी। सर, इस ये जो जनविचार यात्रा है और लगभग 21 गाड़ियां निकल चुकी है, क्या लगता है इससे क्या कुछ पार्टी के लिए संदेश है सर?
देखिए, यह पार्टी के लिए संदेश नहीं है, ये कुम्हरार विधानसभा के आम नागरिकों की समस्याओं से जुड़ी हुई ये जन विचार यात्रा है। आप पिछले सितंबर महीना में देखे थे कि आप पूरे पटना में पानी में डूब चुका था, काफ़ी संख्या में लोग हताहत थे और बहुत लोग है जो कि मरे भी थे उस समय। आज फिर सितंबर आने वाला है। अभी देखिए कि जनवरी सितंबर बीत गया, अक्टूबर बीत गया, नवंबर बीत गया, दिसंबर बीत गया, जनवरी आगे है, फरवरी आ चुकी है और फिर सितंबर नज़दीक में ही आना है। अभी तक लगी फिर पुनः यह दृश्य नहीं हो, इसके लिए किसी तरह का कोई प्रॉपर समाधान नहीं दिख रहा है। इसलिए पूरे कुम्हरार विधानसभा के आम मतदाता, आम नागरिक का आवेदन है कि इन समस्याओं से निजात पाने के लिए जन विचार यात्रा निकली है।
सर, क्या लगता है कि कहीं आप कुम्हरार विधानसभा चुनाव से पहले से ही बिगुल तो नहीं फूक चुके हैं? क्योंकि इससे तो यही लग रहा है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में अपनी बाजी को मारने के लिए कहीं इस तरीके का।
देखिए, यह चुनाव से किसी तरह का लेना देना नहीं है। अभी चुनाव का तो संकेत भी नहीं है अभी यहाँ पर। यहाँ सिर्फ अभी समस्या जो है, जो यहाँ के नागरिक हैं वो परेशान हैं। गंदगी का हर जगह अंबार पड़ा है, सभी जगह नाला टूटा फूटा है पड़ा हुआ है, कितनी घटनाएं होती है। आप देखे होंगे कि जहाँ जहाँ भी शौचालय ऑलरेडी बन चुकी है उसमें ताला लगा हुआ है। अब बताइए कि हमारे महिला, हमारी बहनें, हमारी बेटियां, वो शौचालय अगर रास्ते में लग जाती है तो उन्हें क्या व्यवस्था हो सकती है। आप देख रहे होंगे कि जहां कहीं भी जो चीज़ है उसका मेंटेनेंस नाम का कोई चीज़ नहीं है। अभी कुम्हरार विधानसभा में हम मांग करते हैं या होनी चाहिए कि कम से कम 100 और शौचालय महिला प्रसाधन की व्यवस्था होनी चाहिए, जो कि नहीं हो रही है। तो हम कुम्हरार विधानसभा के 4 लाख मतदाताओं के आग्रह पर, उनके उत्साह पर यह कार्यक्रम जनविचार यात्रा का आयोजन किया जा रहा है।
सर, अभी दिल्ली में विधानसभा चुनाव होने हो रहे हैं और क्या कुछ पार्टी के तरफ से वहां की तैयारी की गई है? क्या लगता है कि आने वाले समय में आपकी वहां पे जीत हो सकती है?
देखिए, चुनाव हुआ है, चुनाव है तो हर पार्टी चाहेगी कि हमारा कैंडिडेट जीते। हम भी चाहते हैं कि हमारी कैंडिडेट जीते और अब तो कुछ ही दिन की बात है, ग्यारह तारीख को पता चल जाएगा कि हाँ हमारी क्या स्थिति बन रही है।
जी, 9 फरवरी को ये जन विचार यात्रा को आप कुम्हरार विधानसभा में ये संबोधित करेंगे, तो क्या आप जनता से अपील करते हैं कि इसमें कितने लोग सम्मिलित हो सकते हैं, क्या कुछ है वो बताएं।
ये कुम्हरार विधानसभा की समस्या है और मैं भी कुम्हरार विधानसभा में ही मेरा जन्म हुआ है, मेरा भी घर कुम्हरार विधानसभा में ही है और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जीतन राम मांझी जी का भी कुम्हरार विधानसभा में ही <clears throat> आवास है। तो हम लोग का घर पूरा डूब गया था, हम लोग की गाड़ियां हैं जो कि चौपट हो चुकी थी, हमारे बच्चे स्कूल जाने से ये हो गए थे, हमारे लिए बहुत, हमारे पड़ोस में एक आदमी की मृत्यु हो चुकी थी। इन जन समस्याओं को लेकर हम कुम्हरार विधानसभा के सारे नागरिकों का निवेदन भी करते हैं और उन लोगों में पहले से भी उत्साह है ऑलरेडी, वो देख लीजिएगा पूरा का पूरा यहाँ भीड़ रहेगी, क्योंकि यह एक एक समस्या की बात नहीं है, ये पूरे कुम्हरार विधानसभा की समस्या है जिसे जन विचार यात्रा के माध्यम से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं।
तो बिल्कुल जैसे आपने सुना कि ये रंजीत कुमार जी का साफ तौर से कहना है कि ये कोई चुनावी रणनीति नहीं की जा रही है, बल्कि जनता की समस्या को समाधान के लिए ये जन विचार यात्रा निकाली गई है। वहीं 9 फरवरी को इस जन विचार यात्रा के उसको समाप्ति की जाएगी और उसमें काफी जो कुम्हरार विधानसभा के जो मतदाता हैं, एक तरह से मानिए जो लोग हैं, वो इसमें शामिल होंगे और इनकी जो जनसभा है उनको वो बड़े ही हाँ तौर पे सफल बनाएंगे। तो आपको वो भी खबर हम दिखाएंगे, लेकिन अभी पहले इनकी बात से आप सहमत हैं तो इस खबर को खूब शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार सिटी पोस्ट को मिल रहा है, ऐसे ही सहयोग हमेशा बनाए रखें। धन्यवाद।